आप कोई न्यू टेक्नोलॉजी को डेवलप करना चाहते हैं सोसाइटी के लिए तो जितने फील्ड के लोग हैं, अगर कई फील्ड के लोग एक साथ आए, जैसे सोशल साइंस के हैं, एजुकेशन के हैं, इंजीनियरिंग के हैं, साइंस के हैं, मेडिकल साइंस के हैं, एग्रीकल्चर के, तो डिफरेंट ग्रुप जब कंबाइन करेंगे तो डिफरेंट माइंड काम करेगा, तो हम सॉल्यूशन देते हैं।
हम्म। हम्म।
अब आपने जो बात कही है कि अब क्या होना है डिफरेंट फील्ड में, अगर मान लीजिए कि एआई है, कंप्यूटर साइंस में लोग इसको यूज करते हैं, इंजीनियरिंग में करते हैं, क्या ये सोशल साइंस में यूज हो सकता है या नहीं हो सकता है? मेरा अपना कहना है कि अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नया स्कीम शुरू किया, न्यू एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020।
हम्म।
उसमें अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो फोकस किया गया है कि use the technology in education.
Right.
दूसरा है कि personalise education, distance learning education, यानी कि अब हर फील्ड में इन्होंने कहते हैं कि कोई स्पेसिफिक फील्ड नहीं है, इंटरडिसिप्लिनरी पे फोकस किया गया है।
hmm. हम्म।
यानी कोई साइंस का स्टूडेंट है, सोशल साइंस में काम करना चाहता है तो वहां कर सकता है, कोई सोशल साइंस का बच्चा है साइंस में करना चाहता है वहां का कर सकता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर सोशल साइंस के करिकुलम में हम अगर ऐड कर देते हैं तो बहुत ही बेहतर हो जाएगा, क्योंकि सोशल साइंस में भी डेटा है, पीपल वहाँ पे जो काम कर रहे हैं डेटा से प्ले करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैंने पहले ही कहा था कि no data no artificial intelligence, more data more artificial intelligence.
hmm.
तो अगर आपके सोशल साइंस में डेटा है तो आप वहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को पढ़ा सकते हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नॉलेज दे सकते हैं, तो आने वाले फ्यूचर में उन बच्चों का भी करियर बेहतर होगा।
जी।
क्योंकि देखिए, हम कहते हैं ना, एक सिद्धांत है, जो इंसान वातावरण के अनुकूलित अपने आप को नहीं बदलता उसका जीवांश प्राप्त हो जाता। तो इसीलिए जैसे जैसे हालात है ना, उस हालात के साथ हमें अपने आप को बदलना होगा।
हम्म। ऑलराइट।
मान लीजिए कि सोशल साइंस में जो ट्रेडिशनल टीचिंग हो रही थी, तो अब उस ट्रेडिशनल टीचिंग से हटकर एआई को यूज करना होगा।
हम्म।
यानी कि सोशल साइंस में भी आप एआई पढ़ाइए, एजुकेशन में भी आप एआई पढ़ाइए, और लोग पढ़ा भी रहे हैं क्योंकि उनको सोसाइटी के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ चलना है।
जी, जी।
और एनईपी में कहा भी गया है कि न्यू टेक्नोलॉजी को आप यूज करिए, इनोवेशन टीचिंग कीजिए।
हम्म।
तो जब तक हम इनोवेशन टीचिंग नहीं देंगे अपनी सोसाइटी में, अपने एजुकेशन में, हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
हम्म।
तो आगे बढ़ने के लिए हमें टेक्नोलॉजी का यूज करना ही होगा।
करना ही चाहिए।